हाल ही में हुए लोकसभा चुनाव के नतीजे काफी रोमांचक रहे हैं। देश में भाजपा की सरकार बैठ गई। रामटेक लोकसभा चुनाव परिणाम के बाद अब बर्वे पर रामटेक लोकसभा क्षेत्र की जिम्मेदारी सौंपी है।
वहीं दूसरी ओर विधायक सुनील केदार का हाथ बर्वे पर होने से काफी लोगों में उत्साह बना हुआ था। वैसे ही आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए काफी लोगों में उत्साह बना हुआ है। हिंगना विधानसभा ये शुरुआत से राष्ट्रवादी कांग्रेस की दावेदारी में रही है, मगर अंतर्गत मिली जानकारी के अनुसार इस बार हिंगना विधानसभा पर कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार रहने की संभावना बताई गई है, जिसमें यदि कांग्रेस पक्ष के कोटे में हिंगना गई तो आने वाले समय में विधायक सुनील केदार का महत्वपूर्ण योगदान रहेगा, जिसमें अश्विन बैस या केदार बाबू के खास समझे जाते हैं। हिंगना विधानसभा में सुनील केदार का भी दावा हो सकता है। अगर केदार नहीं लड़ते हैं तो अश्विन बैस को लड़ा सकते हैं। केदार की तरफ से कुंदा राउत भी लड़ सकते हैं। रमेश बंग के सुपुत्र दिनेश बंग का नाम चर्चा में है। जिस हिसाब से हिंगना विधानसभा में लीड मिली है, उससे आने वाले समय में कांग्रेस के कोटे में केदार लड़ा सकते हैं, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। दरअसल हिंगना विधानसभा के विधायक भाजपा के समीर मेघे हैं। इनका विधानसभा में अच्छा काम है। हिंगना विधानसभा में मेघे को चहेता विधायक मानते हैं, मगर बात कहें विरोधी पक्ष की तो पिछले दो अटेम्प्ट राष्ट्रवादी कांग्रेस के उम्मीदवार पराजित हुए थे, इसलिए इस बार कांग्रेस पूरी ताकत लगाने जाने का अनुमान है, जिसमें बीजेपी की लहर से कांग्रेस को विधानसभा में जिंदा रखने का काम अश्विन बैस ने बखूबी से किया है। साथ में शहर के लिए सरकारी अस्पताल का मुद्दा उठा है, आंदोलन किए गए हैं। ऐसी स्थिति में विधायक केदार किसको लड़ाते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। कांग्रेस से अश्विन बैस और कुंदाताई राउत का नाम आगे आ रहा है। राष्ट्रवादी से दिनेश बंग के नाम की चर्चा है। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से संवाददाता की रिपोर्ट। एक लाख रुपए बताई जा रही है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।